पंदे कुज्रा नमस्ते मित्रो मारू नाम डॉक्टर परीमल जीवरा जानी बर उनाळो एप्रिल नो महिनो पुरो थवा आयो चे अने वात्तावरण आख्वू गरम गरम चे वात्तावरण माजे फेरफारो थाई रहा चे चल्ला केटला कवरशो थी एमा दर वर्षे उनाळमा तापमान वत्तु ने वत्तु जुवा मड़ा चे अने कारणे आरोग्ये पर अने पोताना कारेक्शमता पर खुबज अशर पड़े चे गांधी नगरमा इंडियन इंस्टिव पब्लिक हेल्थ जे काम गिरी करी रही छे एमा पर्टिकुलरी आ वात्तावरण ना अरोग्ये ने ध्यानमा राखी ने पन गणू काम करी रही छे एमा एक आ हीट वेव, हीट एक्शन प्लान के जे अमदावाद मा बनावमा आवियो छे हवे आ विशने लू थी बच्वा माटे शू करू ए विशने ध्यानमा राखी ने इंडियन इंस्टिव पब्लिक हेल्थ ना निशनात डॉक्टर प्रिया दत्ता जे आपने साथे छे आपने पर्टिकुलरी आ तापमान अने असर्थ है रही जे आखूद दुनिया जे आ जे तापमान थी थती थे थादा नुक्षन ने किवित्या अटकावी शका है यह एन्वाटे आगर शू प्लान करी शक्के एनवाद आपने आपने महीत गार कर शे डॉक्टर प्रिया द बस वरशों से जियादा हम लोग हीट action plan पर काम कर रहे हैं और मेरा नाम डॉक्टर प्रिया दयता है जैसे मैंने बताया और हम लोग एम्दबाद का जो heat action plan है वो भारत नहीं सौथ एशिया का पहला heat action plan जो आइपर प्यजने डवलप किा तो आज मैं आपको हमने क्या heat action plan क्या होता है और heat से क्या क्या किस के तरह के बिमारिया हो सकती है उससे आप कैसे बचोगे उसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे तो मेरे पास एक presentation भी है तो यह जो पहला जो graph है जो figure है जो आपको दिख रहा है यह है कि आप देख सकते हैं कि 1880 से लेके 2020 का है तो हर साल जो है जो graph है वो यह बता रहा है कि जो कितना temperature बढ़ रहा है तो यह पूरे बिश्व का यह graph है तो आप देख सकते हैं कि पूरे भारत वर्ष में नहीं पूरे ग्लोब में पूरा अर्थ में टेंपरेचर हर साल किस तरह से बढ़ रहा है ओके इसको हम ग्लोबल वार्मिंग भी कहते हैं यह है इस साल का जो भारत का मांचित्र जो इंडियन मेटरोजिकल डिपार्टमेंट ने बनाया है तो आप बीच के यह जो है गुजरात से लेके गुजरात और मध्य भाग जो है भारत का देख सकते हो कि पूरा रेड कलर का लाल रंग का आपको सारा तापमान लिखा हुआ बता रहा है तो यह इस साल यह पूरे काफी शेत्रों में भारत वर्ष में जो ताप है उसको भी तोड़ दिया है तो इस साल का प्मान काफी ज़ादा होगा नहीं हम लोग को मार्च और अपरिजम कमें भी हम लोग नट आ दापमान काफी था गुजरात में जो किनी तना भी अगर आप हम लोग आवडरेज ए तापमान का तो उससे भी काफी ज्यादा था, तो अब हम है कि तापमान से हमारे उपर क्या असर होता है, खली हमारे उपर भी नहीं, जानवरों पे भी क्या असर होता है, तो एक है कि हम जो है हेल्थ हमारा जो शरीर पे जो डारेक्ट जो सीधा असर होता है, वो हीट क्रैंप हीट क्रैंप का मतलब होता है मांस पेसी में अकर जाता है हीट सिंकोप, हीट स्ट्रोक और काफी बार गर्मी से मृत्यू भी देखा गया है इसके अलावा भी हम लोग में जो दूसरे तरह की जो बीमारिया आ सकती है वह डिहाइड्रेशन जो शरीर में पानी की परिवान है वह कम हो जाता है किड्नी का हार्ट प्रॉब्लम यह अलग अलग तरह की बीमारिया भी हो सकती है इसके अलावा बहुत सारे हमारे भाई बंदू है वो डेरी बिजनेस दूद की बिजनेस में भी है तो गर्मी के कारण बहुत बार जो है वो गाये दूद देना भी कम कर देती है उसके अलावा जो workers है जो outdoor workers है जो बाहर काम करते हैं या फिर गर्मी के कारण जो अपने काम बंद नहीं कर सकते हैं लेकिन उनका काम करनी की शमता भी कम हो जाती है और काफी बार हमने आये पेज में बहुत तरह की अलग तरह की research studies भी किये तो हमने यह हमने पाया है कि बहुत लोगों में कि especially traffic police और इस तरह के जो इस तरह के website में जो लोग काम करते हैं जो सीधा जो धूप के नीचे काम करते हैं उन लोगों में चिर्चिरा हार्ट उनके mental health इन सब में भी काफी प्रभाव परता है और काफी शत्रों में जैसे महाराश्टर के काफी area गुजरात में भ भी देखने को मिलती है बहुत बार पीने का पानी भी साफ नहीं आता है गर्मियों में इस तरह की काफी तरह की सो गर्मी के कारण काफी तरह की अलग अलग तरह की समस्या भी होती है जैसे मैंने बताया जो हमारा तापमान बढ़ रहा है वो climate change के कारण हो रहा है तो उसके कारण काफी जगह पिछले साल हम जैसे ठंडी प्रदेशों में जैसे कैनेडा होगा उस जगह में काफी हमारे जो फायर्स है वो आग लग गया था तो ऐसी इस तरह की भी बहुत सारे चीजे होती हैं कि आग लग जाता है फॉरेस्ट में आग लग जाती है एर पलूशन भी होते हैं फायर की वज़े से और पिछले दो सालों से कोवीड कोरोना चल रहा है और इस साल इंडियर मेटरोलोजिकल डिपार्टमेंट ने ये प्रेडिक्ट किया है कि 2022 का जो हीट वे कि पड़ेगी तो अप मार्ट चाइब मार्ट यादा ते इतनी गर्मी नहीं ते याख इस साल मार्च एप्रैल में जून तक गर्मी रहेगी और ये गर्मी के कारण काफी आरे जो लोग वल्नेरबल है ॉलनेरबल मतलब जो लोग था में रहते हैं जैसे प्रेगनेट्ट ओ पहन के काम करना पड़ता है उनको उनमें भी काफी तरह का काफी समस्याय होती है यह हीट वेव के कारण तो जो हीट वेव है तो वो है वो क्या जो जो लोग जो slum में रहते हैं जिनके घरों में ज्याद़ा खिर्किया नहीं होती है वेंटिलेशन प्रॉब्लेम है जिनके घर बहुत क्राउडेड है और हमारे देश में हर कोई एसी घरों में नहीं रह सकता है जो लो बाहर काम करते हैं जहां पे बहुत ज्यादा व्रिक्ष नहीं है ठंडी जगह नहीं है कूलिंग स्पेस नहीं है कि इनसान कहीं जाके आराम क झाल करें जब बारा से पाँच ये शे बजेद बात्त ज्यादा होता हैं और तो बहुत बार बहुत पानी जो बाहर मिलती है वह पीने लायक भीनहीं होती है तो इस ततरह के चीजों के कारण ईसalsता के बाहर के लोगों के जीवन में हीट गर्मी डे ऐस है है बादा हो जाद यह जो देख रहे हमारे न्यूजपेपर का एक दो कटिंग है न्यूजपेपर में जो निकला था उसमें पिछले साल जो कोड़े की वज़ा से कितने लोग लोग मर गए थे तो जो वैक्ति जो जहां पर उनको आग जला जाता है तो उन लोगों एक-दो जन उन लोगों की बे परता है कोरोना के कारण एक तुहा का तापमान बहुत ज्यादा होता है उसके उपर हीट वेव भी है तो जो डॉक्टर से जो हेल्थ वर्कर से जो आशा बहने हैं जो दिन राद वो दूफ काम करती है उनके उपर और ज्यादा समश्या बढ़ जाती है सो यह तस्वीर आप देख सकते हो गुजरात के काफी कच राजस्थान यह सब जगों में महिलाय पानी के लिए काफी दूर दूर तक जाना परता है क्योंकि वहाँ पानी की काफी समस्या है और गर्मियों में वह समस्या बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और हर साल कि हमलों का जो ग्राउंड वाटर है कि पानी के जमीन के नीचे जो पानी का स्तर है वह हर साल कम होता जा रहा है हमें पानी की समस्या बढ रही है यह हमने मैंने जैसे बताया इंडिया इंस्टूर आप पब्लिक हिल्थ भारत का पहली संसा जिसने यही गर्मी डिलेटेड जो बीमारिय है पहले उन्होंनों समझा और हीट अक्शन प्लान एमदबाद मुंस्पल कॉर्पोरेशन के साथ मिलकर उन्होंने बनाया तो हमां कैसे यह समस्या हमें पता चली क्योंकि गर्मी 2013 से पहले कोई हीट अक्शन प्लान भारत वर्ष में नहीं था तो 2010 में एमदबाद में काफी बड़ा हीट वेव आया था जिसके कारण काफी लोगों की मृत्यू हो गई थी तो यह आप देख सकते हो जो लाल जो लाइन है वो यह बताता है कि की जो तापमान है कितना ज्यादा आगे बढ़ रहा है 2010 का टेंपरेचर बाकि उसको अगर देख सकते हैं उसके पहले साल का तापमान से तो काफी जादा तापमान 2010 में अमदाबाद में बढ़ गया था तो उसके कारण क्या हुआ था कि काफी लोगों की मृत्यू हो गही थी तो 21 मईं को एमदाबाद का तापमान 47 डिगरी पहुँच गया था जिसके कारण एक दिन में 310 लोगों की मृतिव हो गई थी और अगर हम उस हफते को देखे तो उस हफते में 800 लोगों की अधिक मृतिव हो गई थी 2010 में तो ये जब हमने हमारे संस्ता ने जब हमने शोद किय कि हमें मिला कि इतनी गर्मी के कारण इतनी लोगों की मृतिव हो गई वो भी एक हकते के कारण जब अजानक से 2010 में तापमान बहुत ज्यादा बढ़ गया था तो हमने और इसकी पुष्टी करण के लिए मैं आपको ये तो हमने ग्राफ दिखाया डिसर्च वाला दिखाया क कि हमने टेंपरेचर और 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 कॉस्ट मॉटालिटी डेटा और कोस्ट मॉटालिटी मतलब होता है कि हर दीन में कितनी मिर्तियू होती है वो जो हमने अमदबाद मुनस्वल कॉर्पोरेशन से जो डेटा लिया इसके बाद हम आपको न्यूस का 2010 का वीडियो दिखाते हैं त अमदबाद शहर मा गर्मी मा जहां मुकी छे असहिय गर्मी ना काराने लोको हेरान परेशान थे गया शे बपोर्ना समय मार्गो सुमसाम भासी रहा शे आमचता लोको गर्मी ना प्रकोप थी बची शक्या न थी असहिय गर्मी अने लो लागवाना काराने अमदबाद मा बसो थी वदो लोकोने हस्पिटल भेगा करवा पड़े आशे आप जोई शको छो शहर नी वी-एस हस्पिटल मा लू लागवा थी परेशान दरधियोने हस्पिटल मा लवाई रहा शे अहिया दरधियोने तातकालि अधिता तंत्रा ये अभ्यान शरू करी हुशे अने ते माठे 108 एमजनसी एम्बुलेंस सेवा ने वधारे दिवाई शे आसाथे ज अन्य एम्बुलेंस नी पण विवस्था करिया पाई शे तो फार बिगेडनी एम्बुलेंस वेनों ने पण तयार रखाई शे 22 गाड़ियां तो थी सही तीन गाड़ियां एक्स्ट्रा और लगई है और एक गाड़िया भी शामको और बैकप में लगी है तोटल 26 गड़ी अम्दाबाद में इसको कैटर कर रही है और जितना जल्दी उसको कोशिश कर रहे है अन्य हमारी एम्बुलेंस में आपको मालुमे राखवानी सुचना पी देवाही छे निरव गोवानी टीवी नाइन अम्दाबाद में तो यह टीवी नाइन का वीडियो क्लिपिंग साथ 2010 की हालात आपको बता रही है क्या हुआ था उसी तरह इस साल 2022 में भी बहुत ज्यादा गर्मी पढ़ने वाली है जिसके कारण अभी हम अभी में आपको बताऊंगी कि हमें क्या-क्या करना चाहिए तो जिस तर 2010 में ही मृतियू ना हो और हॉस्पिटल पहले से प्रिपेर रहे पहले से उनके पास चीजे हो तो हमने हीट अक्षन प्लाइन बनाया तो वह बहुत सा सिंपल सा है ताकि हर किस इंसान समझ सके जिसमें साधरन व्यक्ति से लेके जो जो शोत करते हैं प्लस जो वीरोक्रेट हैं सर को कोई समझ सके कि गर्मी से कैसे बचना चाहिए और कैसे हम मृत्यू संख्या कम कर सकते हैं तो एमदाबाद भारत वर्ष का पहला शहर बना जिसने रंग हिसाब कलर हिसाब से हमने हीट का अलर्ट बनाया कि जब रेड होगा जब 45 के उपर तापमा जाएगा तब हमारी जो ग वो हर चगा अलर्ट दे दे और ताकि लोग उसी हिसाब से हर डिपार्टमेंट अपने अपने हिसाब से लोग और प्लस डिपार्टमेंट या फिर जैसे ट्राफिक है हर कोई बचने का उपाय कर सके अब ये हमने ये तो हुआ ताकमान के बाद और हमने कुछ सालों से अमदाबाद में ये भी पाया है कि ना कि दिन में गर्मी बढ़ रही है रात में भी गर्मी काफी बढ़ रही है मैं अमदाबाद में काफी सालों से मैं रह रही हूं और मैं और जब मैंने देखा है गर्मिय में एमदबाद में लोग छट में सोते हैं और रात को काफी ठंडा हो जाता है वातवर्ण पर लेकिन पिछले कुछ सालों से आपने भी अनुभव किया होगा कि रात को भी अभी जल्दी ठंडा नहीं होता है हमने हमारा रात का भी तापमान बढ़ने लगा है पहले के हिसाब से जो काफी गंबीर है यह सब को देखते हुए हमने 2013 में एमदबाद मुन्सपर कॉर्परेशन के साथ यहीट एक्शन प्लैन बनाया और हमें यह बनाने के बाद हमने पिछले 5 सालों से हम यह देख रहे हैं एमदबाद में काफी मृत्तिव धर काफी कम हो गई है और इस प बनाया सबसे पहला इसमें चार कॉंपोनेंट से पहला है इसमें अर्ली वर्णिंग सिस्टम वह होता है कि जैसे आयम इंडियन मोटल्मेटलोजेकल डिपार्टमेंट जो हमारे तापमान जो बताते हैं जो संस्था वह संस्था जभी बताए कि कल का या अगले तीन दीन का सापमान यह होने वाला है और हमने एक हर डिपार्टमेंट का एक गुरुप बनाया है कि ज़ चापमान उनके पास आ जाए तो वो कैसे हर संस्ता हर डिपार्टमेंट हेड को वो जानकारी मिल जाए जल से जल उसके बाद है पब्लिक अवर्डनेस एंड कमुनिटी हमने गर्मी के कारण क्या क्या होता है क्या क्या बीमारिया हो सकती है और उससे हम कैसे बचे और हम और उपर से जो आपको कैसे समझ में आए साधरन व्यक्ति को कैसे समझ में आए कि आपके साथी या आपके घर में या किसी को भी गर्मी के कारण बीमारी है या गर्मी के कार हमने दूसरा प्लान बनाया तीसरा है capacity building of medical professional 2010 में आपने जैसे पाया hospital में भी काफी सारी सुवीद्ध है उपलम नहीं थी क्योंकि अचानक से गर्मी बढ़ गी तो उसके बाद हमने ambulance hospital आशा वर्कर और health workers सब के साथ हमने काम किया और उनको हमने training दी जो paramedical staff होते हैं वो और ज इसे लोगों के साथ जुरे हुए हैं उनके साथ भी हमने काम किया उनको बताया कि किस तरह से आप लोगों को समझाओगी और कैसे awareness हम दे सकते हैं जो चौती चीज़े वो reducing heat exposure and promoting adaptation measure जैसे छोटी-छोटी चीज़े जिसमें आपको ज्यादा पैसी की ज़रूरत नहीं पड़त एक लाद में पहले दिन के समय सारे gardens पार्क बंद होते थे लेकिन अभी हमने सारे gardens गर्मियों में खुले रखते हैं ताकि आर वहाँ पीने की पानी की सुविदायं हम उपलप कराते हैं ताकि गर्मी में जो हमारे जो साथ जो लोग है जो बाहर काम करते हैं वो उनको अगर अगर तबियत खराब हो या उनको आराम लेना हो तो वो गार्डेन में जाए वहाँ पीने की पाने की सुवीदाय भी है यह पेड के नीचे छाओं के नीचे वो कुछ समय बैठे और उनको राहत मिले यह हर दिन जैसे मेटलोजिकल डिपार्टमेंट से आता है कि कलका ताप मा कितना होने वाला है जो हमारे पास आती है तो हम हर संस्ता हर डिपार्टमेंट को पहले से बता देते हैं ताकि वो अपने हिसाब से कारवाही करें इस तरह का हम काफी सारे ट्रेनिंग्स करवाते हैं ट्राफिक्स हुआ या फिर आशा की बहने हैं या फिर सेवा वरकर्स हैं हर किसी के साथ हम ट्रेनिंग करवाते हैं और हम यहां के गुजराती लैंग्वेज में भी काफी सारे आइसी मेट्रियल भी हमने बनाया है मेरे जो साथ ही है डॉक्टर परीमल अभी आपको गुजराती में बताएंगे कि क्या कि आपको गर्मी में किस तरह की सावधानी आपको लेनी चाहिए ताकि कुछ जिंदगिया और कुछ स्वाहम बचा सके मित्रों लुज लाग भी छे ए गर्मी ने कारणे खुबच प्रमाण में जो गर्मी वधी जाए तो एने कारणे आपना शरीर माजी असर हो थाई चे एब आपते थोड़ी वात करीश कि आमा आपनों शरीर नो तापमान वत्ती जतू है शरीर पर अमुग लाल चाठा पड़ी जता हो है अमुग नानी गर्मी चड़ी जाए तो पड़ी जवानू एल्ले बहबान थे ने पड़ी जवानू पर थतू है अब दा एक लक्षन हो के आवी तकलिफ हो जुवा मर्ती होए चे अवी जो तकलिफ जुवा मर्ती होए तो तरह तच आम तो सुचे नजीक ना आरोगय केंद्र नो कॉंटे करो जी पन छता घर गत्थु मा अपने जोवाजी ये तो आनाती बच्वा माटे आपड़े दियाम में आखा दीवस दर्मीन मा सारो पाणी पीओ जुई आपड़े ने जो शक्योवी दा पाणी दा लिंबू मीठू अने खान जे ओवारेस केवाई ए ओवारेस पाणी जाएचे व्रुद्धु आवी जाएचे जेके वाय के सगर्भा माता आवी जाएचे ए दोको एदो खास ध्यान राखो खुब जरूरी छे कि बपोर्ना टाइम मां घरनी बार ना निकड़ू और जे लोको ने खास काम माटे निकड़ू पड़े ओ होई छे लोको एपन खास करऊ खुबच जरूरी ठरी ज़हिए छे शाथे हमां яरोगी केंदर ना उप्योग खास करो जो कोई पन तक्लिप ठथी होई तो तरत人ों कांट्रों कांटेक करो कि झारे जरूरी स्ट्राइचे घरनी पोटा नों खुब जरूरी चे साथे हमां कुटुम मा जए बीजावधा व्यक्ति हो छे एलो को ने पर खास ध्यान राखू जरूरी छे नेक्स्ट नेक्स्ट अवे आप बबते आपड़े आने लगती पड़े एक अमुक वीडियो बनाया छे आपड़े ये आपड़े आपड़े जोई शो आकरी गर्मी भारत मा जीवलेंड साबित थाई रही छे जलवायू परिवर्तन, शहरी गरण, इंधननों वधू पड़्तो उप्योग अने व्रुक्षोनू घटवू पन आनुकारण छे अने पविश्यमा गर्मी बत्तर थाशे लू बेहत खतर नाक छे अने मोटा भागना लोको अजान छे के आ प्राण घातक थाई शके छे गर्मी थी वडील, गर्ब वती महिलाओ, बार्गो, बीमार लोको, मजूर, बेगर अने जूपड पट्टी मा रहता लोको वधू प्रभावित ताई छे पण लूनी असर कोईने पण थे शके छे, याद राखो, सारवार करता साउचे ती सारी लू लागवाथी तब्यत खराब थाई तो विनावी लंबे डॉक्टर अथवाचे किचा लईनो संपर्क करो श्रम करवाथी जीवलेण लू लागवानू जोखम छे, तेना लक्षण ओडखो, अधिशे ताव, उल्टी उपका, अशक्ती, स्नायों मा खेचाण, चक्कर, मानसिक असंतुलन, श्वासलिवामा मुश्केली अथवा गब्रामन, जडपी धपकारा, छाती मा दुखावो, बिभान थे जवू, जो आप कोईने आहालत मा जुओ, तो तिमने प्रात्मिक सार्वार आपो, ततकाड 108 पर फोन करीने एंबिलन्स बोलावो, त्या सुथी तिमने छाया मा लेई चाओ, पग उपर करीने सुबडावो, बीना कपडाथी शरीर ने ठेंडू पाडो, हवा न जो ति पूरा भान मा होई, तो ओ आरेस, लिम्बू पाणी, छास जेवा कुद्रती पीना पिवड़ावो, सोडा आपवानू टाडो, आपनी सतरक ताथी कोईनू जीव बची शके छे उनाडो, रजाओ साथे घातक लू पन लावेचे, लूती बच्वा, खूब पाणी पिवो, जेटलो वधारी परसिवो, एटलो वधारे पाणी, ओ आरेस, लिम्बू पाणी, छाज वगेरे पिवो, जा कॉफी अनि कोल्ड रिंग्स पिवानू टाडो, तड़कामा बहार खास करीने बपोरे अग्यार्थी चार वच्चे, आछा रंग ना आराम दायक कपडा पहरो, सिंथेटिक कपडा न पहरो, बहार जता समय पिवानू पाणी साथे राखो, छत्री, टोपी, खेस, पाकडी, अथवा ओडणी ती माथू ढांकेलो राखो, तड़कामा तीवर शारेरिक परिश्रम टाड़ो, अनिवार्य होई, तो बच्चे वच्चे थोड़ो आराम करो, आ सावचेती आपनों जीव वच्चावी शकेछे। थेंक यू गर्मी माथोडी मदद, लावे खूब राहत। आज ये वीडियो बनाव मावे अचे, ये अमदाद में से कॉर्परेशन इंडियेंस टू पब्लिक हैल्थ और अनि एनडी से त्रणे ना सहयोग थी आप वीडियो बनाव मावे अचे, जन जगरूतिने ध्यानमा राखीने। धन्यवाद जैसा कि आपने वीडियो में देखा कि हम लू को घर्मी को तो हम टाल नहीं सकते हैं, लेकिन हम कुछ जिन्दगिया बचा सकते हैं। इसी तरह अगर आप सही तरह से जैसा बताया गया वैसे आप करें। और खुद अपना ही नहीं अपने घर और आसपास ध्यान रखें तो हम कुछ जिन्दगिया बचा सकते हैं। प्रेजंटरिशन तो हमने जैसे हमने बताया कि हम डॉक्टर के साथ मिलके भी हमने काफी सारे वरक्शॉप किये हैं। और इस गर्मी के दौरान हम कर रहे हैं। कि जिसके कारण हमारी स्वास्त संसाएं पहले से जाग रुक रहें। और पहले से हम अगर अगर फिर भी अगर इतना सब करने के बावजूद भी किसी लोगों को चकर आजाता है। आप 108 हॉस्पिटल जाते हैं। तकि हॉस्पिटल मिले हुकर सही उपचार मिले। ताकि मृत्युदर इस साल बिलकुल ना हो। और हम जाज से जादा लोगों की जिन्दगियां बचा सके। यह आप देख सकते हैं। इसमें अगर आपके आसपास आप किसी आदमी को चकर खाएव बेहोश देखते हैं। तो अगर वो बेहोश है तो उसको पानी ना मिला है। अगर वो थोड़ा होश में है तो उसको ORS, अगर ORS ना हो तो एक ग्लास पानी में थोड़ा सा नमक और एक चमल शक्कर डालके उसको आप पिलाएं। और उसके आजुबाजु चारोतरों भीर करके ना खड़े रहें। थोड़ा उनको खुला ताकि हवा आ सके। उनके पाउं थोड़ा उंचा रखे ताकि ब्लड सर्कुलेशन हो और गले के नीचे बहा के नीचे जहां जहां वहां पे थंड़े पानी और थंड़े कप्रे से पट्टी करें या थंड़ा पानी का छीटा लगाए। और 108 को कॉल करें। जब तक 108 ने आया आप यह सब कर सकते हैं। हर साल यह हम लोग अमदबाद और दुसरे शहरों में चोटे चोटे यह आपके आसपास अगर ऐसी खुली जगह है यह चोटे चोटे आप चीजे कर सकते हैं। अगर यह सब्सक्राशन के कारण जैसे पीने की पानी की सुविदाय आप अपने घर के पाहर या जहां पर पीने की सुविदाय पानी की सुविदाय कम हो तो और ऐसे ठंड़ा पानी का कूलर जग रख सकते हैं। ताकि खुद के लिए भी नहीं जानवर के लिए भी जो बाहर जो स्टे डॉक्स जो बाकी पशू पक्षिया उनके लिए भी आप यह कर सकते हैं और हर दिन आप कृपया उसको साफ करते रहें ताकि यह नहीं कि उसके अंदर दूसरी बीमारिया जैसे डिहाइड्रेशन या फ पे लोग आकर थंडा पानी उनको मिले पानी चाइस जो भी हो इस तरह की चोटी चोटी चीज़े हम करें तो हम आप काफी लोगों को मदद दे सकते हैं लाकि आप cortisol हे लोगों काफी सालों से माइम्दाबाद में यह कर रहे हैे इसके हैं और बात कोरोना शुरू हो गया था लेकिन 2018 तक में जितने बार भी हीट वेव आया है काफी सारे भारत वर्ष के शहरों में मृत्यूदर काफी ज्यादा थे आंध्रा में 2016 में काफी लोग मर गए लेकिन आप देख सकते हो गुजरात में मृत्यूदर हर साल कम होता जा रहा है हीट वे एक बार फिर आया था लेकिन आप 2010 के मुकाबले अगर देखे हॉस्पीटल में लोग आए थे लेकि मृत्यूदर काफी कम थी तो लेकिन हम मेरी गुजारी से अगर आप यह सब चीजे अपने आसपास करे तो हॉस्पीटल तक पहुँचने की जरूरत ही ना पड़ में रहें ताकि हम इस साल कोई भी लोग को ठीक से उनको इलाज हो सके और किसी की भी मित्यूं ना हो गर्मी का कारण इसके अलावा भी हम 2017 से गुजरात में और काफी हाइदराबाद एलिंगरा में कूल रूफ का यह चीज हमने किया है अगर आप देखें यह कोई नया नहीं नहीं हम लोग गुजरात में या फिर काफी यह सब गर्मी के काफी सालों से कर रहे हैं अगर आप देखोगे हमारे जो दादा ना जे थे पहले हम लोग के च्छापर होते थे जो च्छत होते थे वो सफेद रंके होते हैं अगर आप राजस्तान में जाओगे तो राजस्तान में लोगों के घर पहले पत्थर के होते थे या फिर च्छत सफेद रंके होते हैं लेकिन अभी आधुनी करण की वज़र से हम लोग क्या है वो सब चीजे भूलते जा रहे हैं लेकिन अगर आप यह सब कुल रूफ हम फिर से चालू करें तो क्या होता है हम लोग की घर का जो तापमान है तो सफीद रंग क्या होता है गर्मी को अब्सॉर्ब अपने अंदर नहीं यह लेती है तो इसके हम यह पेंट हैं रिफलेक्टरी पेंट करह में उनके घरों पर खया है । हमला। जूं के घरव sap $2400 tsr या कूलर की सुवीदाएं उपलब्ध हैं उनको ये सब समझने में तोरा समय लगेगा कि हाँ क्या होता है हम गर्मी हो तो हम AC चला सकते हैं कूलर चला सकते हमें ये सब की ज़रूरत नहीं है लेकिन अगर आप सोचो कि जो लोग हमारे देश में ऐसे काफी लोग है जिनके घर में AC कूलर तो दूर की बाते ऑफिटा भी ठीक से नहीं होता है और इन लोग के घर के टिन के रूफ के कारें के घर काफी गरम होते हैं तो ये सब चीजे हैं जो हम जो है अगर कुछ नहीं हो तो उनके घर च्छत में अगर हम सफेद रंगा पेंट करें तो अंदर का जो तो अगर गर्मियों में थोरा पानी डाल के गीला करके उसको भी आप च्छत में रख सकते हो या फिक रिकी के ऊपर रख सकते हो ताकि अंदर का तापमान काफी कम हो जाए तो ऐसे तरह से चोटी-चोटी चीजे आप कर सकते हैं बैंगलोर और काफी जगह क्या है च्छत में लोग पेर लगा देते हैं ताकि तापमान कम हो ऐसे कुछ कुछ चीजे हम कर सकते हैं अपने आसपास की जगहों पे ज्यादा पेर पौधे लगाए ताकि छायरा हो घर के उसका ध्यान रखे पेर पौधों का तो इस तरह से हम अभी नहीं आगे चलके हर साल जो तापमान ज चलके ऐसी आज से अगर हम छोटी चोटी ऐसी चीजों का ध्यान रखे अगर हम करें तो आगे चलके हमारे शहर का तापमान काफी हद तक कम हो सकता है तो यह हमारा गुजरात अमदाबाद में है जो हमने हीट अक्शन प्लैन बनाया था 2013 में आगे चलके इंडिये में नेश अगर किसी का कोई प्रशन हो तो पूछ सकते हैं मित्रों जी आजे वाद थी आपड़े लूने कारणे थती जी आरोग्ये पर असर छिला दस बार वरस्ती खास्टू काम थाई रही हुछे इंडिनेनस्टों पब्लिक हेल्थ गांधी नेगर द्वारा मोटा पाया पर संसुधन थाई रही हुछे अमदाबीमिसीपर अब कारणे थती जी बीमारी हो चे कि गर्मी ने कारणे थती जी बीमारी हो चे ने कारणे जी मृत्यू दर छे एंडिने गटाडी शकाए ऐनना माटे संसुधन इंडिन इन्स वे पब्लिक हेल्थ अम्मा डॉक्टर दिलिप मावलंकर साहिपना नेत्रियुत हेटर आ कामगिरी चाली रही छे मित्रो आपने कोई प्रस्टों है पर्टिकुलरी आजना विश्यनी ध्यान मा राखी ने तो यह त्य आवकारिया छे खुब-खुब आबार मित्रो वे पाचे आपने आ विश्यनी लाइन ने आगण क्यारिक पाचे आपने मणी शुँँँदी आपने पोतान आरग्येन दन पोते जाते राखी शक्या तेंक्यू आबार